नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Buxar Khabar. डेली newsbulletin में आपका स्वागत है। इसके मुख्य प्रायोजक हैं आर के ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता, यमुना चौक बक्सर। नजर डालते हैं बुलेटिन की प्रमुख सुर्खियों पर। विदेश कमाने गए युवक की मलेशिया में मौत, सौ का इंतजार। चौगाई के दो पंचायतों में डीएम ने किया कूड़ा निस्तारण केंद्र का शुभारंभ। केंद्र सरकार के खिलाफ सभी प्रखंड मुख्यालयों पर महागठबंधन ने दिया धरना। डीएम ने सभी प्रखंडों के लिए नामित किए पदाधिकारी। राजपुर में दर्ज हुआ दुष्कर्म का एक और मामला, दो लोग नामजद। चित्रगुप्त मंदिर के जीर्णोद्धार के लिए कायस्थ समाज ने की बैठक। बरामद हो गए बक्सर से लापता हुए दोनों बालक। गंगा में डूबा नहाने गया बारह वर्षीय बालक, पुलिस अनजान। खबरें विस्तार से के प्रायोजक हैं कामधेनु नेक्स, नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर। अब खबरों की चर्चा विस्तार से। डुमरांव के कसिया गांव का रहने वाला सुशील शाह पिछले वर्ष अक्टूबर महीने में कमाने के लिए मलेशिया गया था, लेकिन 13 जून को वहां उपचार के दौरान उसकी मृत्यु हो गई। हालांकि उसका शव गांव नहीं पहुंच पा रहा है, इस वजह से परिजन परेशान हैं। उन्होंने प्रशासन से मदद की गुहार लगाई है। सुशील शाह भिखारी शाह का पुत्र है। इसकी उम्र महज 21 साल थी। बुलेटिन की दूसरी सुर्खी है, चौगाई प्रखंड के दो पंचायतों में बीते दिन गुरुवार को जिलाधिकारी अंशुल अग्रवाल ने कूड़ा निस्तारण केंद्र का शुभारंभ किया। चौ चौगाई प्रखंड के मुरार तथा नचा पंचायत में यह केंद्र खोले गए हैं। आप उन्हीं की यह तस्वीरें देख रहे हैं। जिलाधिकारी के साथ डीडीसी महेंद्र पाल, स्थानीय जिला पार्षद बंटी शाही एवं अन्य पंचायत प्रतिनिधि मौके पर मौजूद थे। अब गांव में भी कूड़ा उठाव का कार्य शुरू है, यह उसी की पहल है। बुलेटिन की तीसरी सुर्खी है, केंद्र सरकार के खिलाफ महागठबंधन के लोगों ने बीते दिन 15 जून को सभी प्रखंड मुख्यालयों पर धरना दिया। पूरे प्रदेश में यह कार्यक्रम आयोजित था। अपने जिला मुख्यालय पर भी महागठबंधन के लोगों मसलन राजद, जदयू, कांग्रेस, सीपीआई के कार्यकर्ताओं ने जगह जगह धरना दिया। सबका यही कहना था, केंद्र के नौ साल की वजह से देश बदहाल हो गया है। इस सरकार को आगामी लोकसभा चुनाव में बदलने के लिए लोग एकजुट हों। बुलेटिन की चौथी सुर्खी है। डीएम अंशुल अग्रवाल ने सभी प्रखंडों में विकास कार्यों में तेजी लाने के लिए प्रखंडवार पदाधिकारियों की नियुक्ति की है। अर्थात जिले के वरीय पदाधिकारियों को एक एक प्रखंड का प्रभार दिया गया है, जो योजनाओं की जांच करेंगे और उसका प्रतिवेदन जिला मुख्यालय को देंगे। बुलेटिन की पांचवी सुर्खी है, राजपुर थाने में बीते दिन गुरुवार को एक और दुष्कर्म का मामला पंजीकृत किया गया। यह घटना कहाँ की है इसका उल्लेख तो नहीं है, लेकिन इस मामले में खीरी गांव के दो युवकों को नामजद किया गया है, जिनकी गिरफ्तारी नहीं हुई है। पुलिस के अनुसार बचाऊ यादव और गोलू यादव नाम के दो युवकों के विरुद्ध नाबालिग बच्ची की शिकायत पर प्राथमिकी दर्ज की गई है। इनकी गिरफ्तारी के लिए छापेमारी का क्रम जारी है। बुलेटिन की छठी सुर्खी है, शहर के सिविल लाइन में स्थित चित्रगुप्त मंदिर का जीर्णोद्धार होगा, उसका सौंदर्यीकरण होगा। इसके लिए चित्रगुप्त समाज के लोगों ने बीते दिन वरीय अधिवक्ता रामेश्वर प्रसाद वर्मा की मौजूदगी में बैठक की। इसमें कायस्थ समाज के सभी अग्रगणी युवा और समाज सेवी शामिल हुए। बुलेटिन की सातवीं सुर्खी है, शहर के कॉलेज गेट से एक दिन पहले लापता हुआ अंकित नाम का तेरह वर्षीय बालक बरामद कर लिया गया है। यह शहर में ही किसी दूसरे मोहल्ले में चला गया था, अब यह घर पहुंच गया है। एक दूसरी सूचना भी लापता बच्चे से जुड़ी हुई है। आपको पता होगा पिछले सप्ताह प्रतीक नाम का एक बालक जो अपनी ननिहाल बक्सर आया था, वह अभी लापता हो गया था। बीते दिन बुधवार को उसे पटना से परिजनों ने बरामद कर लिया है। बुलेटिन की आठवीं सुर्खी है, सारिमपुर के रहने वाले भोला मल्लाह का बारह वर्षीय पुत्र गर्मी से निजात पाने के लिए दोस्तों संग गंगा स्नान करने गया था और इसी दौरान वह गहरे गड्ढे में चला गया। इस वजह से उसकी मौत हो गई। हालांकि औद्योगिक तथा नगर थाने की पुलिस से जब इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने अनभिज्ञता जताई, अर्थात परिवार वालों ने पुलिस को इसकी सूचना नहीं दी है। अब चलते चलते आपके लिए एक छोटी सी सूचना। प्रत्येक रविवार को Buxar Khabar दिव्य दर्शन नाम से एक साप्ताहिक कार्यक्रम प्रस्तुत करता है, जिसमें आप देश के विभिन्न मंदिरों का दर्शन लाभ प्राप्त कर सकते हैं। आज के बुलेटिन बस इतना ही। आप देख रहे हैं Buxar Khabar. हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।